Hi guys and welcome to this course. Guys ये कोर्स आपके लिए एक लास्ट बूस्ट की तरह काम करेगा जो आपकी बोर्ड्स की प्रिपरेशन के लिए आपको पूरी तरीके से तैयार कर देगा। अब इस कोर्स में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे तीन वादे चाहता हूं कि सबसे पहली चीज, आप एक फ्रेश कॉपी बनाओगे और उसमें सारे क्वेश्चंस को लाइन बाय लाइन लिखोगे ताकि एग्जाम के कुछ दिनों पहले आप उससे रिवाइज कर सको। दूसरी चीज, आप पूरे सेशन में एनर्जेटिक रहोगे, बिल्कुल जोश के साथ सारे क्वेश्चंस को ट्राई करना है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से हम स्टार्ट करेंगे तो आपको पता है कि ये थोड़े से टाइम सेविंग होते हैं, तो थोड़ा सा एनर्जी हाई रहेगी तो थोड़ा हम जल्दी करेंगे, जल्दी के चक्कर में गलत नहीं करेंगे। और तीसरी चीज, आपके मन में कोई भी डाउट आएगा तो हम क्यू एन ए लाइव सेशन करेंगे, तो उसमें आप जितने मन में डाउट्स आए वो पूछ लेना। तो गाइस विदाउट वेस्टिंग टाइम इस लेक्चर को हम शुरू करते हैं और आज का हमारा टारगेट है 90 क्वेश्चंस, यानी हम क्लास 12 के ELECTROSTATICS से शुरू करने वाले हैं और इसके 90 क्वेश्चंस हम इस पहले कोर्स में करने वाले हैं, यानी कि पहले लेक्चर में करने वाले हैं। तो आप सब रेडी हो जाओ और इसको पूरी एक फ्रेश कॉपी में नोट करना। तो चलो गाइस शुरू करते हैं। तो चलो गाइस हम शुरू करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन के साथ। अच्छा, एक चीज ध्यान रखना कि ऑब्जेक्टिव्स आपके थोड़े से टाइम सेवर होते हैं, तो जहां पर आपको लगे कि यहां मेरा टाइम बच सकता है वहां पर क्विकली आंसर मार्क करके आप आगे बढ़ सकते हो, लेकिन दो से तीन बार उसको टैली जरूर कर लेना। तो पहला क्वेश्चन ये कह रहा है गाइस कि इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस ऑन रबिंग। जब हम रबिंग करते हैं तो वहां पर किस तरह की इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। अब आपको पता है कि जब रबिंग होती है वहां पर सिर्फ इंबैलेंस ऑफ चार्ज होता है, एक बॉडी से इलेक्ट्रॉन निकलता है, दूसरी बॉडी में इलेक्ट्रॉन जाता है, जिससे इलेक्ट्रॉन निकलता है वो बॉडी पॉजिटिव हो जाती है, जिसमें जाता है वो नेगेटिव हो जाती है। अच्छा, इसके बारे में थोड़ा सा भी डाउट होगा तो अभी आगे डिटेल में पढ़ने वाले हैं, मतलब क्वेश्चंस के थ्रू ही, ठीक है। लेकिन यहां पर अगर हम बात करें तो जो चार्जेस होते हैं जब ये इंबैलेंस की वजह से होता है ना, ये स्टेशनरी होते हैं, ये रुके रहते हैं। तो यहां पर ऑप्शन रीड करो गाइस, तो पहला ही ऑप्शन है स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी, यानी कि रुके हुए चार्जेस, जिसकी वजह से हमें थोड़ा सा एक मोमेंट्री झटका लगता है, जैसे ठंडियों में स्वेटर को टच करो तो हल्का सा झटका लगता है, या कुछ चीजों को टच करने में, तो या उसी की बात हो रही है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। When a person combs his hair, जब इंसान अपने बालों को कंघी करता है, अपने बालों में कंघी करता है, तो static electricity is generated sometimes by what process? Contact between comb and hair, friction between comb and hair, deduction between comb and hair, induction between comb and hair. तो देखो गाइस, जब आप दो चीजों के बीच में रबिंग होगी तो वहां पर एक तरह से फ्रिक्शन होगा, फ्रिक्शन की वजह से एनर्जी मिलेगी, जिससे एक इलेक्ट्रॉन एक बॉडी से निकल के दूसरी बॉडी में जाएगा। वो किस बॉडी में जाता है, कैसे क्या होता है, वो तो हम डुअल नेचर में पढ़ते हैं, ठीक। लेकिन यहां पर अगर सीधा डायरेक्टली बात करें तो यहां पर ऑप्शन हमारा बी होने वाला है, क्योंकि फ्रिक्शन की वजह से इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है। अपने हाथों को रब करो, चलो हाथों को रब करो तो देखो आपको गर्म महसूस होगा, यानी एनर्जी रिलीज होगी। उस एनर्जी को लेकर इलेक्ट्रॉन एक बॉडी से निकलता है, न्यूक्लियस से अपना पीछा छोड़ाता है और दूसरी तरफ जाता है, ठीक है। चलो let's move to the next one.
During the process of rubbing of two bodies which charge particle transfer during the process. अब इस पे थोड़ा सा मैं हाईलाइट कर देता हूं। जैसे अगर अपना एक एटम है, फॉर एग्जांपल अपना एक एटम है, एटम के सेंटर पे होता है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर होता है न्यूट्रॉन एंड प्रोटॉन, ठीक है। जिसको ये सब बातें बहुत अच्छे से पता है वो स्किप कर सकता है, अपना टाइम बता, बचा सकता है, लेकिन जिनको थोड़ी सी प्रॉब्लम है वो देख ले। न्यूट्रॉन पे कोई चार्ज नहीं होता और प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है और बॉडी के सराउंड में इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करता है, ठीक है। अब न्यूक्लियस के अंदर से न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का निकलना तो बहुत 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 हाई एनर्जी से रिलेटेड हो जाता है, तो नॉर्मली न्यूट्रॉन प्रोटॉन नहीं निकलते, राइट। बॉडी से अगर कोई निकलता है तो वो इलेक्ट्रॉन ही होता है। थोड़ी सी एनर्जी मिलेगी, वो न्यूक्लियस जो उसको होल्ड करके रखा है उसको छोड़कर वो इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा एनर्जी मिलने पर। तो इस क्वेश्चन का सीधा सा आंसर है कि बॉडी पे चार्ज तब आता है जब इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है। Let's move to the next one. The quantity whose unit is kilo ampere hour. अब एम्पियर से याद आपको करंट आ रहा होगा, आर से आपको टाइम याद आ रहा होगा, तो करंट इनटू टाइम क्या होता है गाइस, आप सबको पता है Q is equals to IT, that is charge is equals to current into time, ठीक है। तो अच्छा, अगला क्वेश्चन गाइस जब आएगा या कुछ क्वेश्चंस आगे आएंगे तो आप लोग पहले पॉज करना, खुद से एक दो तीन सेकंड चार सेकंड तक उसको रीड करके ट्राई करने की कोशिश करना, फिर वीडियो को आगे बढ़ाना, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर है, अब यहां पर आप पॉज कर सकते हो, खुद से ट्राई कर सकते हो, फिर प्ले करना, ठीक है। अब बॉडी is positively charge, ये किस बात को डिनोट करता है, ठीक है। अच्छा, ये ऑप्शंस आप रीड करो, लेकिन मैं थोड़ा सा उनको समझा दूं जिनको थोड़ा सा डाउट रहता है। जैसे सपोज करो गाइस, एक बॉडी पे 10 प्रोटॉन है और 10 इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। प्रोटॉन पे जो चार्ज होता है वो कितना होता है, plus one point six into ten raise to the power minus nineteen coulomb. जिनको ये सब पता है वो वीडियो को स्किप कर सकते हैं, टाइम बचाना है, बोर्ड सामने खड़ा हुआ है तो टाइम बचाना है, बिल्कुल अपने को बिल्कुल समय खराब नहीं करना। इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज होता है minus one point six into ten raise to the power minus nineteen coulomb, और न्यूट्रॉन पे कोई भी चार्ज नहीं होता। इसी को हम प्लस वन ई और माइनस वन ई करते हैं। देखो यार, मैं कोर्स को इस तरह से बनाने की कोशिश कर रहा हूं ना गाइस कि क्वेश्चंस के साथ साथ थोड़े टॉपिक्स भी अच्छे से रिवाइज हो जाए, ठीक है। अभी तो शुरुआत है, अभी हम मॉडरेट लेवल और एडवांस लेवल के जब क्वेश्चंस करेंगे तो आर्टिकल्स भी साथ साथ रिवाइज में करवा दूंगा, ठीक है। चलो, तो प्लस वन ई और माइनस वन ई क्या है, बेसिक यूनिट ऑफ चार्ज। तो अगर एक बॉडी के पास 10 प्रोटॉन है तो एक प्रोटॉन पे वन ई, तो 10 प्रोटॉन पे प्लस टेन ई का चार्ज होगा। एक इलेक्ट्रॉन पे माइनस ई तो 10 इलेक्ट्रॉन पे माइनस टेन ई का चार्ज होगा, और ओवरऑल बॉडी पे plus ten E minus ten E, overall body neutral होगी, कोई चार्ज नहीं होगा। अब मैंने अभी पिछले क्वेश्चन में बताया कि अगर इलेक्ट्रॉन का लॉस होता है या गेन होता है तो बॉडी पे चार्ज आता है। अब देखो कैसे, सपोज बॉडी ने केस नंबर 1 लिया, मैं फिर से बोल रहा हूं जिसको ये सब पता है वो स्किप करके आगे क्वेश्चंस को ट्राई करे। केस नंबर 1 की बात करें, मान लो बॉडी ने इलेक्ट्रॉन लॉस कर दिया, एक इलेक्ट्रॉन लूज हो गया बॉडी से, तो अब बॉडी के पास 10 प्रोटॉन है और 9 इलेक्ट्रॉन है। तो अगर आप चार्ज कैलकुलेट करो तो देखो प्लस टेन ई और माइनस नाइन ई, तो ओवरऑल बॉडी पॉजिटिवली चार्ज हो गई। सेकंड केस में मान लो इलेक्ट्रॉन का गेन होता है, तो मान लो प्रोटॉन तो वही रहेंगे, पहले 9 थे, आ, पहले 10 थे तो अब 11 इलेक्ट्रॉन हो गए। चार्ज की बात करें तो चार्ज की बात करें तो प्लस टेन ई और माइनस इलेवन ई, तो ओवरऑल बॉडी पे माइनस वन ई का चार्ज आ गया, बॉडी नेगेटिवली चार्ज हो गई। तो कुल मिला के कहने का मतलब है बॉडी में इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है, प्लस प्रोटॉन भी होता है, इलेक्ट्रॉन भी होता है, प्लस भी होता है, माइनस भी होता है। सिर्फ खेल इस चीज का होता है कि दोनों इंबैलेंस हो जाते हैं, थोड़ा कम ज्यादा हो जाते हैं, बस। अब ऑप्शन रीड करते हैं। There is only a positive charge in the body, बिल्कुल नहीं। There is a positive as well as negative charge in the body, but the positive charge is more than negative charge. Yes, positive negative दोनों है, लेकिन अगर बॉडी पॉजिटिवली चार्ज है इसका मतलब पॉजिटिव की डोमिनेंस है, पॉजिटिव ज्यादा डोमिनेट कर रहा है, राइट। ठीक, हमारा भी ऑप्शन हो गया। बाकी सी एंड डी में there is equal and equally a positive and negative, equal positive negative होता तो बॉडी न्यूट्रल हो जाती, right. The negative charge is displaced from its position. अगर negative charge displace from its position है, यानी वो अपनी लोकेशन को छोड़ रहा है। अब होता क्या है, यहाँ पर भी बहुत सारी बातें निकल के आती है, अपनी पोजीशन से डिस्प्लेस कर रहा है, यानी कि देखो होता क्या है, जैसे कंडक्टर्स वगैरह होते हैं, वहाँ पर होल्स क्रिएट होते हैं, लेकिन ओवरऑल वो बॉडी अभी भी न्यूट्रल रहेगा अगर वो उसी बॉडी में है। जब एक बॉडी को छोड़ के दूसरे बॉडी में जाएगा तब वो पॉजिटिवली चार्ज होगा। तो डी भी हमारा ऑप्शन नहीं होने वाला, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट पे आते हैं, अब body can be negatively charge. बार बार ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, बॉडी कब नेगेटिवली चार्ज होगी? जब इलेक्ट्रॉन्स बाहर से आएगा तो बॉडी नेगेटिवली चार्ज हो जाएगी by adding some electrons to it, ठीक है। टाइम वेस्ट नहीं करेंगे यहां पर, टाइम बचाना है अपने को। There are two types of electric charges, positive charge and negative charge, ठीक है। The property by which they differentiate between the two charges, मतलब इन दोनों को कैसे डिफरेंशिएट करेंगे? अपने को पता है कि सर इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है plus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb और प्रोटॉन पे, और इलेक्ट्रॉन पे minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. दोनों की मैग्नीट्यूड, ताकत दोनों की सेम है, बस अंतर है पोलैरिटी पे। एक पॉजिटिव है तो एक नेगेटिव है, यानी कि इनकी ना फील्ड ना अमाउंट ना स्ट्रेंथ, इनकी पोलैरिटी में अंतर होता है, एक पॉजिटिव तो दूसरा negative. Next move to the next question. अभी आपको लग रहा होगा ना थोड़ा सा पैटर्न रिपीट हो रहा है, रीजन क्या है ना, थोड़ा पॉलिशिंग हो रही है। अभी हमें 90 क्वेश्चंस करने हैं, राइट, तो वहां पर वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस मिलेगा, पहले बेसिक्स, फिर मॉडरेट, फिर एडवांस लेवल के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ठीक है। ऑब्जेक्ट में एक्वायर एन एक्सेस और deficiency of charge by electric force, heating और शेकिंग बाय रबिंग। शेक करेंगे, हाथ गर्म होगा, एनर्जी की वजह से इलेक्ट्रॉन अंदर से बाहर आएगा, दूसरी बॉडी में जाएगा और बॉडी में इंबैलेंस हो जाएगा, जिसकी वजह से बॉडी चार्ज हो जाएगी। तो ऑप्शन क्या है? टी है, ठीक है। चलो, what will happen when we rub a glass rod with silk cloth. अब देखो होता क्या है ना, एक अपना ग्लास रॉड जो है, अगर आप उसको एक सिल्क क्लॉथ के साथ रब करोगे तो ये सब चीजों की जो डिस्कवरी है बहुत पहले हुई थी, और वहां पर ये देखा क्या गया था गाइस कि जो अपना रॉड है उससे इलेक्ट्रॉन निकल के दूसरी बॉडी में जा रहा है, यानी कि सिल्क क्लॉथ में। अब आपके मन में सवाल है कि हमें ये कैसे पता चलेगा किससे किस में जाएगा? पहली बात तो ELECTROSTATICS में ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं आएगा कि बताओ किससे किस में जाएगा। और दूसरी बात, इसका आंसर आपको मिलता है मॉडर्न फिजिक्स में, जहां पर आप एक threshold frequency, minimum energy, work function ऐसे टर्म्स के बारे में पढ़ते हो। वहां यह बताया जाता है कि किस बॉडी से इलेक्ट्रॉन निकलेगा। ये सारी चीजें थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करती है। वहां पर हम उसके ऑब्जेक्टिव जब आएंगे वहां पे मैं इसकी डिटेल पे बता दूंगा आपको, ठीक है। लेकिन अभी के लिए आपको याद रखना है कि ग्लास रॉड से इलेक्ट्रॉन निकलता है और सिल्क क्लॉथ पे जाता है। अब इससे इलेक्ट्रॉन निकल रहा है तो भाई साहब ये बॉडी पॉजिटिव हो जाएगी और ये बॉडी नेगेटिव हो जाएगी। तो चलो ऑप्शंस को रीड करते हैं। Some electrons are transfer from glass rod to silk cloth, बात तो सही है।
The glass rod gets positive and silk cloth negative. यार ग्लास रॉड से इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो ग्लास रॉड भी पॉजिटिव हो जाएगा और सिल्क क्लॉथ पे आएगा तो नेगेटिव, ये भी सही है। New charge is created in the process of rubbing. New charge नहीं, चार्ज हमेशा ट्रांसफर्ड होता है, कंजर्व, कंजर्व रहता है, ठीक है। तो इसमें दोनों ऑप्शन सही है, तो हमारा डी, अच्छा both A and B are correct, तो डी इसका करेक्ट ऑप्शन होगा, ठीक है गाइज। आई होप आप लोग को पूरी तरह से समझ में आ रहा है। अगर कोई मन में डाउट उठ रहा होगा ना, कॉपी में नोट करते चलो, लिख लो कि मेरे को आठवें में ये क्वेश्चन पूछना है, नौवें में ये क्वेश्चन पूछना है। Q and A live session करेंगे ना, आपको सारे डाउट्स आपके सारे क्लियर होंगे, और इनके अलावा भी अगर कोई डाउट है तो वो भी हम करेंगे। ऑलराइट, लेट्स गो, रीड करो। When two bodies are rubbed against each other, they acquire equal and similar charges, or they acquire equal and opposite, they acquire different charges, they do not acquire charges. अब रब करेंगे, मान लो एक बॉडी ने दो इलेक्ट्रॉन लूज किए तो दूसरे ने दो गेन किए, जो लूज करेगा उस पे प्लस टू ही आएगा, जो गेन करेगा उस पे माइनस टू ही आएगा। दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है, दोनों पे मैग्नीट्यूड सेम है, लेकिन बस जो उनकी पोलैरिटी है वो अलग, एक पॉजिटिव तो एक नेगेटिव, तो they acquire equal and opposite charges, तो B is the correct option. Let's go to the 11th one. और गाइस हमने 10 क्वेश्चन कर लिए। आप देखो टाइम, कितने टाइम से हमने शुरू किया और कितने में खत्म किया। आप एक बार मैंने जो पढ़ाया उसमें तो मैं चीजों को भी पढ़ा रहा था, आप अपना टाइम देखो, आज एक बार कर रहे हो आज देख लो, फिर मान लो थोड़े टाइम बाद जब आप रिविजन करोगे, फिर ये 10 क्वेश्चन आप कितना स्पीड में करते हो ये भी मैटर करता है। देखो एक्यूरेसी तो मैटर करता ही करता है, but time duration also matters. आप कितनी जल्दी चीजों को कर रहे हो, क्योंकि एग्जामिनेशन में कुछ ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जहां पर आपको टाइम इन्वेस्ट करना पड़ता है, वहां पर कैसे टाइम इन्वेस्ट करोगे नहीं जब कहीं बचाओगे नहीं, जब आप पैसे सेव नहीं करोगे तो इन्वेस्ट कहां से कर पाओगे। गेटिंग माय पॉइंट? चलो नेक्स्ट पे आते हैं। सो 11th क्वेश्चन ये कहता है charge is the property associated with matter due to which it produces and experiences. पूरे क्लास 12th में पढ़ाया जाता है कि अगर चार्ज स्टेशनरी है, पहले, पहले चैप्टर में स्टेशनरी रहता है जहां पर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड्स वगैरह के बारे में पढ़ाया जाता है, फिर उसके बाद second and third and fourth chapters में आपके यही चार्जेस मूव करने लगते हैं इलेक्ट्रिक करंट में और मैग्नेटिक इफेक्ट्स में, और वहां पर आपको मैग्नेटिक फील्ड वगैरह के बारे में पढ़ाया जाता है। तो ये बड़ा ही आसान सा सवाल है कि चार्ज से क्या-क्या हो सकता है, चार्ज इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक दोनों इफेक्ट्स को शो करता है। तो electric effects only, magnetic effects only, both electric magnetic and none. तो ऑप्शन सी है कि चार्ज इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक इफेक्ट्स दोनों तरह के इफेक्ट्स शो करता है। वैसे क्या आप लोगों को एक चार्ज कितना इलेक्ट्रिक फोर्स लगाता है और एक चार्ज कितना मैग्नेटिक फोर्स लगाता है, क्या ये याद है? तुरंत जवाब आ जाना चाहिए, तुरंत आपको तुरंत याद होना चाहिए, कमेंट सेक्शन में तुरंत जवाब आना चाहिए। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रेजेंट में चार्ज फोर्स कितना लगाता है, कुछ याद है? Q इंटू ई, और मैग्नेटिक फील्ड की वजह से एक point charge Q V B sine theta, याद करिएगा, रिवीजन करिएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, In general, metallic ropes are suspended on the carriers which take inflammable material. The reason is, देखो इसमें बोल रहा है कि जो मेटालिक रॉब्स है मेटालिक रोप्स, रस्सी है, are suspended on the carriers which take inflammable material. होता क्या है ना बच्चों, देखो मेरी बात सुनो, जैसे आप लोगों ने घरों में भी देखा होगा, आप लोगों ने अर्थिंग नाम की एक चीज सुनी होगी। अर्थिंग, अर्थिंग नाम की चीज क्या होती है? अर्थिंग क्या होता है कि अर्थिंग से हमें शॉक लगने से बचता है। होता क्या है, मान लो किसी बॉडी पे कुछ एक्स्ट्रा चार्ज आ गया, मान लो किसी बॉडी पे एक्स्ट्रा नेगेटिव आ गया, इलेक्ट्रॉन आ गया, अब आप छुओगे तो आपको एट अ मोमेंट झटका लग सकता है। तो अगर हम अर्थिंग कर देते हैं, अर्थिंग का मतलब क्या, उसको अर्थ से कनेक्ट कर देते हैं, तो थोड़ा सा आपको याद होगा कि अर्थ का जो पोटेंशियल होता था, अर्थ का पोटेंशियल जो होता था वो ऑलमोस्ट अर्थ का पोटेंशियल जीरो होता था। मतलब, मतलब कहने का मतलब है जो धरती माँ है हमारी, वो किसी भी बॉडी को बैलेंस कर देती है। कोई जैसे किसी को भी अर्थिंग कर दी ना, अगर उसके पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है तो वो उससे इलेक्ट्रॉन ले लेंगी, किसी के पास इलेक्ट्रॉन्स की कमी है तो वो उसको दे देंगी। तो अर्थिंग से होता क्या है, बॉडी जो है, आपने जरूर देखा होगा कि अर्थिंग जैसी चीजें आपके आसपास जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस है उसमें की जाती है ताकि कभी भी आपको शॉक ना लगे। तो इसका बड़ा आसान सा ऑप्शन है, आप रीड करो। There is speed is controlled to keep the center of the gravity, uh, carried near to the earth, to keep the body of the carrier in contact with the earth, nothing should be placed. To keep the body of the carrier in contact with the earth, ताकि अर्थिंग ना हो, अर्थिंग हो और आपको शॉक ना लगे, आपको झटका ना लगे। ठीक है, चलो let's move to the next question. When 10 raised to the power 19 electrons are removed from a neutral plate metal through some process, the charge on it becomes. देखो अब बॉडी पे जो चार्ज है, ये फॉर्मूला आ गया क्वांटाइजेशन का। बॉडी में जो चार्ज होता है वो always plus minus integral multiple of E के बराबर होता है। ऑलराइट, अब बोल रहा है कि 10 टू द पावर 19 इलेक्ट्रॉन्स को रिमूव कर रहे हैं, तो n क्या होता था, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स गेन्ड या लॉस। तो n की वैल्यू अपने को दे रखा है 10 टू द पावर 19 लॉस हो रहा है। ठीक है, अब बॉडी में लॉस हो रहा है तो हमेशा यार गंदी आदतों को अंदर से निकाल दोगे, नेगेटिव चीज को निकाल दोगे तो पॉजिटिव ही हो जाओगे, राइट। तो यहां पर आएगा Q is equal to plus N की वैल्यू 10 in 10 raise to the power 19 और एक प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन पे चार्ज का मैग्नीट्यूड आपको अच्छे से पता है 1.6 point six into ten raise to the power minus nineteen. यहां से ये और ये सीधा कैंसिल आउट हो गया, तो Q की वैल्यू कितनी होगी 1.6 कूलम, 1.6 कूलम, आ, ये हो गया 1.6 कूलम। तो बी इसका करेक्ट ऑप्शन है। आप देख लो, कहीं भी डाउट होगा तो बता देना। और ये सारे जो अलग-अलग टॉपिक्स हैं इसकी मैंने अलग से वीडियो बना के रखी हुई है। अगर आपको टॉपिक्स में प्रॉब्लम हो रही है कि मेरे को तो यही नहीं पता कि Q is equal to N E कैसे आया, ठीक है, ये क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज है, इसका मतलब बॉडी पे जो भी चार्ज होगा वो हमेशा इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ ई होगा। 1 E, 2 E, 3 E क्या है, एक बेसिक यूनिट ऑफ चार्ज। जैसे 1.6 point six into ten raise to the minus nineteen, तो बॉडी इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तो 1 ई, एक इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, या 2 या 3 या 4 या 5, तो Q is equal to N E quantization है। तो अगर आपको ऐसे टॉपिक्स पे डाउट है तो मेरी अलग से वीडियो आपको देखनी पड़ेगी, आप मुझे बताना, मैं आपको गाइड कर दूंगा कैसे आप स्टेप बाय स्टेप, आप मुझे मैसेज ड्रॉप करना, मैं आपको हेल्प कर दूंगा आप कैसे सारी चीजों को देख सकते हो। ऑलराइट, लेट्स गो।
अब when some charge is transferred to A, it readily gets distributed all over the entire surface. समझ रहे हो? बॉडी पे चार्ज डाला, पूरे चार्ज फैल गए। If some charge is put on B, it stays at the same place. A and B refers. Guys, अगर आपको याद हो तो आपने थोड़ा सा चार्ज डाला, पूरा चार्ज फैल गया। तो ये तो कंडक्टर ही कर सकता है कि चार्ज उसमें फ्लो कर सके, चार्ज उसमें पूरी जगह डिस्ट्रीब्यूट हो सके, ये कंडक्टर ही कर सकता है। और इंसुलेटर में क्या होता है, जहाँ पर आपने डाला वो वहीं का वहीं, जैसे मान लो आपने यहाँ पर डाला तो वो मूव नहीं कर सकता, देयर इज नो मूवमेंट। तो बड़ा सिंपल है कि जो अपना ए है जिस पे चार्ज फैल रहा है सरफेस पे, वो अपना कंडक्टर है, और बी जहाँ पर रुका हुआ है वो अपना इंसुलेटर है। तो conductor and insulator, B is the correct option. Clear guys, let's go. Which of the following is respons-, responsible for the conduction of electricity in liquids? अब जैसे सॉलिड बॉडी में इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट होती है, लिक्विड में आपके कैटायंस और एनायंस, जैसे Na plus Cl minus, example A plus B minus, cations and anions liquids में फ्लो करते हैं। इलेक्ट्रोलिसिस एंड ऑल नॉस्टैल्जिया करो, याद करो, आपको याद आ जाएगा कैटायन एंड एनायन, इतना रीड करने की जरूरत नहीं है। इलेक्ट्रॉन होल पेयर किसमें होते हैं? सेमीकंडक्टर्स में होते हैं। आयनाइज्ड पार्टिकल्स आपको गैसियस स्टेट में मिलेंगे, फ्री इलेक्ट्रॉन्स आपको सॉलिड स्टेट में मिलेंगे, और कैटायन एनायन आपको लिक्विड स्टेट में मिलने वाले हैं। Let's go. The forces between two charge particle spheres having charges 1 into 10, ये raise to the power minus seven होगा, ये हमारी टीम ओपी है जो पावर में लगाना भूल गई, और 2 into ten to the power minus seven place 20 centimetre apart in air. तो देखो फोर्स का फॉर्मूला बहुत ही सिंपल सी चीज है। फोर्स का फॉर्मूला, दो चार्जेस अगर रखे हो, like for example Q one and Q two हो रखा हो और उनके बीच की डिस्टेंस आर है, तो यहाँ पे फोर्स का फॉर्मूला बड़ी आसानी से क्या हो जाता है, K Q one Q two by R square. ठीक है, के अपना क्या होता है, इट्स अ कांस्टेंट जिसकी value nine into ten raise to the power nine. Charges की बात करें तो एक चार्ज है अपना one into ten to the power minus seven coulomb और दूसरा चार्ज है अपना two into ten raise to the power minus seven. Guys मैं फिर से बता रहा हूँ, ये टीम ओपी है, ये पावर में जाएगा, ठीक है, थोड़ा सा मिस्टेक हो गई है। अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर, सेंटीमीटर से मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो twenty into ten raise to the power minus two का होल स्क्वायर। बस अब आपको इसको सॉल्व करना है। अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर नाइन इंटू टू, अब होता क्या है ना, बच्चों को थोड़ा सा कैलकुलेशन प्रॉब्लम होती है, सारी टेन की पावर्स को साथ में लेकर आओ, तो कैसे लाएँगे, यहाँ पे टेन लिखा है, ये नाइन है और बगल में माइनस, देखो बेस सेम हो तो पावर सारी ऐड कर दो एक साथ, देखो ये सारे बेस सेम है, तो nine minus seven minus seven, ठीक है, अपॉन में चलो इसको थोड़ा स्टेप्स में लिख देता हूँ, twenty into twenty into ten raise to the minus four. तो बस अब इसको सॉल्व कर देंगे हम, बहुत ही ज्यादा क्लोज है। अपॉन ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी, अब ये माइनस फोर, आपको इतने स्टेप्स करने की जरूरत नहीं है, मैं थोड़ा स्टेप बाय स्टेप इसलिए कर रहा हूँ ताकि अगर किसी को कोई इशू ना हो, किसी को इशू ना हो, ठीक है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, नाइन प्लस फोर कितना हो गया गाइस आपका थर्टीन, और वो अपना seven, minus seven minus fourteen, तो thirteen minus fourteen minus one हो गया, तो ये हो गया nine into two upon two two, यहाँ पर आप एक काम करो, यहाँ पे थोड़ा सा कटिंग कर ही देते हैं, तो यहाँ से हो गया नाइन।
into two यहाँ पर आप इस टू को हटा के टेन लिख दो, ठीक है, ten raise to the power minus one upon, इतना आपको टाइम इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं, आप सीधा कर सकते हो इसको, ठीक है। और नीचे बचा आपका टू और एक एक्स्ट्रा आ गया आपका यहाँ पर, जैसे ये नाइन बाई टू बचा और यहाँ पर ये इसको काट दिया और नीचे बचा आपका हंड्रेड। ऑलराइट, तो गाइस बस ये नीचे ten to the power three नीचे आएगा, नाइन बाई टू कितना हो गया फोर पॉइंट फाइव इंटू ये टू ऊपर जाएगा तो ten to the power minus three newton, ठीक है। इतना टाइम आपको खराब करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं, आपको तो बस फटाफट कर लेना है, ठीक है। स्लोली स्लोली करने का मेरा रीजन ये था कि कुछ बच्चों को थोड़ा सा कैलकुलेशन में प्रॉब्लम होती है, इसलिए मैंने स्टेप बाय स्टेप कर दिया, कैसे ये टू से टू कटा, टेन से टेन कटा, आप ऐसे करके अपने आंसर्स को अप्रोक्सीमेटली सही लाओ, गलत लाने की जरूरत नहीं है। थोड़ा सा दो तीन चार सेकंड पांच सेकंड दस सेकंड एक्स्ट्रा लगा लो, लेकिन नंबर के साथ रिस्क नहीं लेने का। ऑलराइट, let's go, note कर लो गाइस इसको, ठीक है, आगे बढ़ते हैं।